तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि रासायनिक सूत्र जो कि आपके केमिस्ट्री के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पॉलिटेक्निक एग्जाम में मतलब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि रासायनिक सूत्र बनाइए। कोई भी आपको कंपाउंड दे देता है, जैसे इस टाइप का कोई कंपाउंड दे देगा हाइड्रोजन क्लोराइड का, आप जो है रासायनिक सूत्र बताइए, या फिर आपको संयोजकता दे देगा कि हाइड्रोजन की संयोजकता ये है, क्लोरीन की संयोजकता ये है, तो आप जो है वो उसका रासायनिक फॉर्मूला बनाइए। या फिर ऐसे क्वेश्चन दे देगा कि सोडियम की संयोजकता वन है और कार्बोनेट का उसका फॉर्मूला बनाइए, उसके कार्बोनेट का, सोडियम के कार्बोनेट का फॉर्मूला बनाइए। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे देखे होंगे, अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे तो आप जो है देखे होंगे। तो मैं आपको इस वीडियो में वही बताऊंगा, एकदम आसान ईजी, ताकि जो है वो आपको एकदम समझ में आ जाए, समझ जाए कि शॉर्ट ट्रिक्स ही है। चलिए, लेकिन उसके पहले आपको ये याद रखना पड़ेगा कि हाइड्रोक्साइड जो होता है उसका, अच्छा एक बात और कि सबसे पहले कि अगर हमें संयोजकता बतानी है किसी भी कंपाउंड की तो हम कैसे बता सकते हैं। सिंपल सी बात है कि यही आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको फॉर्मूला लिखना है, सूत्र लिखना है, अगर रासायनिक सूत्र अगर आपको लिखना है तो सबसे पहली चीज़ जो आनी चाहिए आपको वो आनी चाहिए आपको वैलेंसी, या फिर हम इसको कहते हैं संयोजकता। ठीक है, ये आपको आनी चाहिए कि किसी की भी संयोजकता कितनी है। तो संयोजकता हम कैसे फाइंड करते हैं, ये आपको केमिस्ट्री में मतलब संयोजकता निकालने आनी ही चाहिए, हर जगह यूज़ होता है। तो संयोजकता आपको निकालने का सिर्फ सिंपल सा एक तरीका याद रख लीजिए कि किसी का भी संयोजकता अगर हमें फाइंड करनी है तो उस पर जो है हमें चार्ज देख लेते हैं कि मान लीजिए अगर हमारे पास सोडियम है तो सोडियम पे कौन सा चार्ज आता है, प्लस का वन चार्ज आता है, एन ए प्लस होता है, यानी कि संयोजकता जो है सोडियम की कितनी है तो वन है। ठीक, वैसे क्लोरीन है तो क्लोरीन पे कौन सा चार्ज आता है, सी एल माइनस का वन, यानी कि सी एल क्लोरीन, क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है, वन होती है। ऐसे जिस किसी के भी अगर हमें संयोजकता पता करनी है तो आप उसके जो है वो चार्ज याद कर लीजिए कि उस पर कौन सा चार्ज होता है, वो उसकी जो है वो सिंपल सी संयोजकता हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे कि ये आपसे कहता है कि हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड का जो है आपको फॉर्मूला बता दे देगा और कहेगा कि आप जो है वो इसका सूत्र बताएं। तो हाइड्रोक्साइड जो होता है वो हमारा होता है ओ एच माइनस, यानी कि इसकी संयोजकता कितनी होती है, माइनस का वन, सॉरी वन, क्योंकि इसमें प्लस माइनस नहीं देखते हैं। तो हाइड्रोक्साइड O H, O H minus, यानी कि हमारी इसकी संयोजकता, हाइड्रोक्साइड की संयोजकता कितनी हो गई, वन। अभी आएगा आपको सब कुछ आएगा, देखिए बस हैलाइड की संयोजकता, हैलाइड मतलब जो भी हमारे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सभी होते हैं, इनको बोलते हैं हम हैलाइड। तो हैलाइड जो होते हैं उसकी संयोजकता कितनी होती है, वन होती है, क्योंकि फ्लोरीन पे भी वन चार्ज, क्लोरीन पे भी वन चार्ज और ब्रोमीन पे भी वन चार्ज, ठीक है। तो ये सभी आयोडीन पे भी वन चार्ज। बाइकार्बोनेट, आप बताएं कि बाइकार्बोनेट है अगर तो इसकी संयोजकता कितनी है, तो इस पे चार्ज कौन सा है, माइनस का वन चार्ज है, यानी कि इसकी संयोजकता जो हो जाएगी वन हो जाएगी। अभी सभी हम लोग फॉर्मूला यहाँ पर बनाएंगे एकदम आसानी से, बस पहले आप ये देख लीजिए। क्लोरेट अगर बनाना है, जैसे कि पोटेशियम क्लोरेट हो गया, तो उसको आपको फॉर्मूला कहेगा कि पोटेशियम क्लोरेट का फॉर्मूला बनाइए, तो आपको पता होना चाहिए संयोजकता, तो क्लोरेट का संयोजकता वन, क्योंकि इस पर माइनस का वन चार्ज है। वैसे डाइक्रोमेट, जैसे पोटेशियम डाइक्रोमेट हो गया है ना, तो ये अगर आपको बताना है तो आपको याद रखना पड़ेगा। तो इसका डाइक्रोमेट का जो संयोजकता होगी वो कितनी होगी, टू होगी, क्योंकि माइनस का टू चार्ज है। सल्फेट की संयोजकता कितनी होगी, जैसे कि हाइड्रोजन सल्फेट हो गया आपका, बहुत सारे होते हैं, पोटेशियम सल्फेट, तमाम तरह के हैं, आपको याद होना चाहिए। सल्फेट की संयोजकता कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। कार्बोनेट की संयोजकता कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, क्योंकि जितने चार्ज वही उसकी संयोजकता। साइनाइड की संयोजकता कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, है ना। तो ये आपको पहले याद रखना है, ठीक। अब आते हैं रासायनिक सूत्र, ये मान लीजिए हम मान लेते हैं कि आपको ये याद हो गया, ठीक है। अब आते हैं रासायनिक सूत्र पर।
कि हम कैसे रासायनिक सूत्र बनाते हैं। आपको मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, बताइए हाइड्रोजन क्लोराइड की संयोजकता आपको याद होनी चाहिए थोड़ी सी, और मैं आपको सिर्फ ट्रिक बताऊंगा कि आप कैसे इसको फॉर्मूला पे बता, बना सकते हैं। हाइड्रोजन क्लोराइड है तो देखिए हाइड्रोजन को हमने लिख दिया है H, क्लोराइड यानी कि क्लोरीन, क्लोरीन को हमने लिख दिया है Cl, ठीक है। अब देखिए हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी होती है, क्योंकि H पे प्लस चार्ज आता है तो हाइड्रोजन की संयोजकता होती है वन, ठीक है। और क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है, उसकी भी होती है वन, क्योंकि उस पर माइनस का वन चार्ज आता है। हमने यहाँ पर लिखा भी है कि जितने भी हाइलाइट्स होते हैं उनके सभी की संयोजकता कितनी होती है, वन। तो आपने सबसे पहले जो है वो संयोजकता लिखनी है, हाइड्रोजन की वन संयोजकता, क्लोरीन की भी वन संयोजकता। अब आपको फॉर्मूला बनाने के बस ये करना है कि हाइड्रोजन की संयोजकता जो है वो क्लोरीन के नीचे लिख देनी है और क्लोरीन की संयोजकता जो है वो इस हाइड्रोजन के नीचे लिख देनी है। तो हाइड्रोजन के नीचे लिखेंगे हम कितना, फॉर्मूला बनाने के लिए हाइड्रोजन के नीचे लिखेंगे वन, और इस क्लोरीन की, क्लोरीन के नीचे हाइड्रोजन की संयोजकता लिखेंगे, तो क्लोरीन के नीचे हाइड्रोजन की संयोजकता लिख दिए वन। अब वन वन है तो वन तो हम लिखते नहीं, जैसे कि हमने पावर पे किसी पे वन लिखना है तो पावर तो हम वन लिखते नहीं है। मान लीजिए ये टू है, टू के पावर में हम वन लिखते क्या, नहीं लिखते हैं, तो इसलिए वै-, ये वैसे यहाँ पर भी नीचे हम वन नहीं लिखते हैं। तो ये हो गया एच सी एल, ये हो गया हमारा रस-, रा-, रासायनिक सूत्र हाइड्रोजन क्लोराइड का, ठीक है। वैसे हाइड्रोजन फ्लोराइड का अगर आपको सूत्र लिखना है तो हाइड्रोजन की संयोजकता पता कर लीजिए, फ्लोरीन की संयोजकता पता कर लीजिए, हाइड्रोजन की संयोजकता फ्लोरीन को दे दीजिए और फ्लोरीन की संयोजकता हाइड्रोजन को दे दीजिए, ये जो है वो आपका सिंपल सा हो जाएगा। वैसे आप आइए देखते हैं सोडियम क्लोराइड पे। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले सोडियम लिख लेना है आपको और इसकी संयोजकता लिख लेनी है। क्लोराइड है यानी कि क्लोरीन लिख लेनी है, इसकी संयोजकता लिख लेनी है। तो सोडियम की संयोजकता कितनी होती है, प्लस का वन चार्ज होता है ना, यानी कि इसकी संयोजकता जो हो जाएगी कितनी, वन। क्लोरीन है तो क्लोरीन की संयोजकता कितनी हो जाएगी, इसकी भी वन ही होती है। हमें क्या करना है, संयोजकता हमने लिख दिया। अब इस सोडियम की संयोजकता क्लोरीन के नीचे लिखनी है और इस क्लोरीन की संयोजकता सोडियम के नीचे लिखनी है। तो हम जो है वो हमारा सूत्र बन जाएगा एन ए वन और सी एल वन, क्योंकि एन ए के नीचे इस क्लोरीन की संयोजकता, तो क्लोरीन की संयोजकता वन है तो इसके नीचे वन लिख दिया। क्लोरीन के नीचे सोडियम की संयोजकता, तो सोडियम की संयोजकता वन है तो इसके नीचे लिख दिया वन, तो हम लिखते नहीं तो एन ए सी एल, ये हमारा हो जाएगा सोडियम क्लोराइड, ठीक है, ये इसकी संयोजकता हो गई। वैसे देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड की, अब आते हैं मेन चीज़ पे। सोडियम हमने लिख दिया, चलिए एन ए, इसकी संयोजकता भी हमने लिख दिया वन। हाइड्रोक्साइड ओ एच, और ओ एच की संयोजकता भी कितनी होती है, आ, वन ही होती है, मतलब माइनस होती है, लेकिन उसकी संयोजकता वन, क्योंकि माइनस वन चार्ज है इसलिए उसकी संयोजकता वन। सिंपल से हमने संयोजकता लिख दिया, इसका हमने इसको दे देना, इसका हमने इसको देना, तो ये लीजिए इसका हमने इसको दे दिया, इसका हमने इसको दे दिया, तो ये बच जाएगा एन ए ओ एच, नीचे वन तो लिखते नहीं, तो ये हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड, सिंपल सा है। अब आते हैं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। देखिए अब एल्यूमिनियम लिख दिया हमने। अब ये बताइए कि एल्यूमिनियम की जो है वो अभी तो यहाँ सिंपल सिंपल था, वन वन चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। लेकिन यहाँ पर एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम की संयोजकता कितनी होती है, तीन होती है, क्योंकि इस पर चार्ज जो है वो तीन होता है, तो एल्यूमिनियम की संयोजकता हमने लिख दिया तीन। हाइड्रोक्साइड, हाइड्रो, हाइड्रोक्साइड की संयोजकता कितनी होती है, वन होती है, क्योंकि लास्ट में उसके वन चार्ज होता है माइनस का, वैसे वन हमने लिख दिया। अब देखिए बस आपको सिंपल सा करना क्या है, जो एल्यूमिनियम की संयोजकता है वो हाइड्रोजन के नीचे लिखनी है और जो हाइड्रोक्साइड की संयोजकता है वो एल्यूमिनियम के नीचे लिखनी है हमें, बस यही करना है। तो ये हमारा ए एल के नीचे तो हम वन लिखेंगे, यहाँ पर आपको दिखने होगा ए एल के नीचे हम कितना लिखेंगे, वन लिखेंगे, और फिर ओ एच के नीचे हमें कितना लिखना है, एल्यूमिनियम की संयोजकता यानी कि थ्री। देखिए ओ एच के नीचे हमने कितना लिखना है, थ्री, और एल्यूमिनियम के नीचे कितना लिखना है, वन। तो ये हमारा कितना हो गया, ए एल ओ एच का होल थ्राइस, ये हो गया एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। सिंपल सा एकदम, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। वैसे मान लीजिए आपसे अगर हम कह देते हैं कि पोटेशियम डाइक्रोमेट का बनाइए आप, तो यहाँ पर हम इरेज करते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट लिखते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट, ये हो गया पोटेशियम, पोटेशियम डाइक्रोमेट, डाइक्रोमेट, ठीक है, पोटेशियम डाइक्रोमेट। तो सबसे पहले हमें इसका फॉर्मूला लिखने के लिए क्या करना है, सिंपल सा इसका पोटेशियम हमने लिखना है। पोटेशियम का के होता है, संयोजकता इसकी कितनी होती है, वन होती है, तो हमने इसका संयोजकता लिख दिया। डाइक्रोमे, डाइक्रोमेट क्या होता है, तो डाइक्रोमेट होता है आपका, यही मैंने लिखा था C R two O seven minus two, ये हो गया सी आर टू और ओ सेवन, और इसकी संयोजकता कितनी होती है, दो होती है। बस आपको क्या करना है, ये जो डाइक्रोमेट की संयोजकता है वो पोटेशियम के नीचे लिख देनी है, और ये पोटेशियम की जो संयोजकता है वो इसके नीचे लिख देनी है। तो हमारे क्या हो जाएगा, के टू और C R two O seven ऐसे बचा, नीचे वन लिखने की कोई जरूरत ही नहीं है, K two C R two O seven, ये हो गया पोटेशियम डाइक्रोमेट, खत्म, सिंपल सा है ये, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको रासायनिक सूत्र समझ में आया होगा, सिंपल सा आसान एकदम हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। और ऐसी बहुत सारी शॉर्ट्स मतलब वीडियो में बहुत सारी ट्रिक्स बहुत सारी पड़ी हुई हैं, आप चाहें तो देखिए, पेड क्लास ज्वाइन करिए, उसमें बहुत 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 सारे ट्रिक्स पड़े हुए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट क्या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, thank you.